दोस्तों, इसराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू की खोखली छवि सामने आ गई है। अमेरिकी अखबार the New York time ने लिखा है, इसराइल के जर्नल ने कहा है, इसराइल के जो फौजी जो कि Rafah के अंदर मौजूद हैं, उनके पास गोला बारूद की कमी हो गई है, अब वो युद्ध विराम चाहते हैं। इस बात से पूरी तरीके से सच्चाई सामने आ जाती है कि हमास ने कितने फौजियों को मारा होगा, लेकिन वही नेतन्याहू बिल्कुल भी सीज फायर के लिए राजी नहीं है। नेतन्याहू थोड़े अलग दिमाग के इंसान हैं, उन पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। नेतन्याहू का कहना है कि जंग जारी रखो, कुछ भी हालात हो जंग जारी रखो, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है कोई मरो या जियो, क्योंकि लेबनान के साथ में जंग के हालात पूरी तरीके से बनते जा रहे हैं। दोस्तों, इसराइल के अधिकारी हैं, नेता हैं, ये बहुत ही ज़्यादा चालाक बनते हैं अपने आप में। ये चाहते हैं कि Rafah में हमास के साथ में युद्ध विराम हो जाना चाहिए। जो आईडीएफ के सैनिक हैं हम उनको बुला लेंगे और लेबनान के साथ में जंग की जो तैयारी चल रही है उसमें लेबनान के साथ में जंग में लगा देंगे। इस वक्त कोई भी देश हमास के ऊपर कितना भी दबाव डाले वो युद्ध विराम के लिए राजी नहीं होगा, क्योंकि वो पहले राजी था, क्योंकि इसराइल की जो फौज थी आईडीएफ वो Rafah में नहीं आई थी, उसने मारकाट मचानी शुरू नहीं की थी। जिस तरीके से गाजा में कत्लेआम किया है उसने, उन्होंने Rafah में भी कत्लेआम किया है, महिलाओं और बच्चों के साथ में बहुत बुरा बर्ताव किया है। हवाई हमले बहुत ही ज़्यादा Rafah में किए हैं, क्योंकि गाजा को तो उन्होंने पूरी तरीके से नष्ट कर दिया है, Rafah में भी कसर नहीं छोड़ी है, स्कूलों को और हॉस्पिटल वगैरह को सबको निशाना बनाया है। अब इजरायली नेताओं और अधिकारियों की तरफ से हमास को ऑफर दिया जाएगा कि हम तुम्हारे बंधकों को छोड़ रहे हैं और तुम हमारे बंधकों को छोड़ दो और युद्ध विराम के लिए राजी हो जाओ। दोस्तों, हो सकता है हमास के दिल में थोड़ा सा रहम आ जाए और वो बंधकों को छोड़ने के लिए राजी हो जाए और अपने बंधकों को छुड़वाने के लिए राजी हो जाए, लेकिन हालात यही बता रहे हैं कि इस वक्त हमास पूरी तरीके से राजी नहीं होगा सीज फायर के लिए। दोस्तों, एक बात तो है, इसराइल के काफ़ी ज़्यादा संख्या में जो सैनिक हैं वो Rafah के अंदर मारे जा चुके हैं। उसके कितने ही बख्तरबंद गाड़ियां और मेरकावा टैंकों को नष्ट कर दिया है और कोई सा दिन ऐसा नहीं जा रहा है जिसमें इसराइल के सैनिक ना मारे जा रहे हों। इसराइल के सैनिक Rafah के अंदर बहुत बड़ी तादाद में घायल हो गए हैं, जो गंभीर रूप से घायल हैं। गंभीर रूप से घायल उन्हें कहते हैं जिसका हाथ ख़त्म हो गया, किसी का पैर ख़त्म हो गया, कोई पूरी तरीके से फट गया, मतलब जिंदा तो है लेकिन किसी काम का नहीं है वो। और बहुत सारे ऐसे भी सैनिक हैं इसराइल के जो मेंटली डिस्टर्ब हो चुके हैं। इसराइल के सैनिक Rafah के अंदर लड़ते लड़ते बहुत ज़्यादा थक चुके हैं। और इसराइल के डिफेंस मिनिस्टर योव गैलेंट ने कहा है कि हमें तत्काल में दस हज़ार सैनिक चाहिए जो कि लेबनान के साथ में जंग लड़ सकें। तो कल की वीडियो में मैंने बताया था, इसराइल के सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि रूढ़िवादी जो लोग हैं वहाँ पर उनको सेना में सर्विस देनी चाहिए। जो 18 साल के हो गए हैं, उसमें चाहे महिला हो या पुरुष हो, उनको सेना में भर्ती करना चाहिए। वहीं रूढ़िवादी लोगों ने कह दिया है हम सेना में भर्ती होना नहीं चाहते हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर अयातुल्ला खामनेई ने कहा कि हम पूरी तरीके से लेबनान के साथ खड़े हुए हैं और आगे कहा कि हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, हम अपने लड़ाके लेबनान में भेजेंगे जो कि इसराइल से जंग लड़ेंगे। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताना और जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नई से नई जानकारी देते रहेंगे। अल्लाह हाफिज़।